हलो student हमारा चेक्र चला है life processes जिसमें हमने nutrition के बारे में पर लिया nutrition हमारा दो तरह का है autotrophic nutrition यानि सफभूशी परचं और heterotrophic nutrition यानि की विशम परचंव तो हम हम यह पूरा परचुकए है autotrophic nutrition के बारे में भी प्रकात संस्टेशन के बारे में बढ़ चुके हैं, मनुष्य के पाचिन दाद्र के बारे में बढ़ चुके हैं तो आज हम इस portion, जो portion है इस chapter का, उसके कुछ questions हम आद दिसकस करेंगे तो चलो हम स्टार्ट करते हैं तो हमने पहला question लिखा है Any substance taken into the body for nutrition यानि कि कोई भी substance, कोई भी पदार जो हम अपनी body के अंदर लेते हैं nutrition के लिए, potion के लिए, किसी भी पदार को जिसको हम अपने शरीर के अंदर potion प्राप्ट करने के लिए लेते हैं तो इस process को क्या कहते हैं और इस पदार को क्या कहते हैं तो कोई भी पदार अगर हम अपने शरीर के अंदर लेंगे पोर्शन प्राप्ट करने के लिए तो वो क्या होगा? भोजन होगा हमारा फूर, फूर ही हमें पोर्शन प्रोवाइड करता है इसके अलावा इस प्रोशन को क्या कहते है, यानिकी फूर को बॉड़ी के अंदर लेनी की प्रोशन को क्या कहते है तो इस प्रोशन को कहते हैं इंजेशन या अंदर करते हैं तो पहला कोशिन क्या है हमारा पोई भी पदार जो हम कोशिन प्राप्ट करने के लिए लेते हैं उसे हम क्या कहते हैं तो इसका अंसर क्या है परस्ट अंसर है हमारा फूर और इस प्रोजन को क्या कहते हैं फूर को इंडेक्ट करने की प्रोजन को हम कहते हैं इंजेश इंदी में भोजण और भोजण को शरीर के अंदर लेने की प्रोसेस अंतर उब रहा है तो पहली खुशन का अंसर अब सगेंग खुशन है हमारा conversion of complex food particles into simpler by using enzymes यानि की जब हम food लेते हैं तो जो food है वो कैसे substance है complex यानि जो होजण हम खा रहे हैं वो वह जटल पदार्टों से मितर बना है अब उन जटल पदार्टों को हमारा शरीर तोड़ देता है कैसे पदार्टों में simple सरल पदार्टों को तोड़ देता है और इस प्रक्रिया में वो किसका यूज़ करता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं यानि जो होजण हमने खाया उसमें उपस से जटल पदार्टों को जटल भूज़ पदार्टों को सरल भूज़ पदार्टों में तोड़ इस किरिया में किसका यूज़ हो रहा है एंज़़ इससे क्या कहेंगे हम इस किरिया को कहेंगे हा पाचन या डाइजेशन क्या है जो complex food particles होते हैं उनको enzymes का यूज़ करके simple food particles में breakdown करना तोड़ तोड़ तो second का answer क्या हुआ हमारा digestion या दिकी पाचन थर्ट मुशन है enzymes of pancreative juice जो हमारा अगनाशय ही रस होता है जो pancreas अगनाशय है उससे एक juice नी कलता है रस मी कलता है उसके अंदर enzymes होते हैं जो भूज़न के पाचन में बदद करते हैं तो उन enzymes के हमें नाम बताना है तो जो अगनाशय है उसके अंदर हमारा जो फूट है उसके अंदर क्या क्या चीज होती है कार्वोईडर होता है, प्रोटीन होता है और पैस होते है तो पैंक्रियाटिक जूस के अंदर तीनों को ही डाजेस्ट करने वाले एंजाइम्स पाए जाते है अब उन एंजाइम्स के नाम क्या क्या है, हमें के वल उनके नाम बताने है तो पहला एंजाइम, थर्ड का अंसर है पहला एंजाइम होता है इसके अंदर, एमाईलेंज कौन सा एंजाइम है, एमाईलेंज MLS किसका digestion करता है? कार्बो हाइडरेट का जो कार्बो हाइडरेट है उनने तोड़ देता है किसमे? sugar के अदर, glucose के अदर दूसरा दूसरा होता है trypsin trypsin enzyme proteins को तोड़ देता है amino amino acids जो protein होते हैं उन्हें amino acids के अंदर वो breakdown करता है protein क्या है? complex food particle है और amino acid simple है जिसको हमारी body absorb कर सकते है और तीसरा है हमारा lipase तीसरा enzyme है lipase और lipase क्या करता है? lipase digest करता है fat को और वो fat को तोड़ देता है fatty acids में और grease roll बसी amylो में और grease roll के अंदर वो तोड़ देता है वसा को तो तीन enzyme होते है trypsin के साथ chymotrypsin भी होता है लेकिन हम trypsin भी बताएंगे तो भी ठीक है तो pancreative use के अंदर amylase, trypsin और lipase तीन होई enzyme पाए जाते हैं क्योंकि carbohydrate protein और वसा का पाचल करते हैं अब हमारा fourth portion है raw material use in photosynthesis प्रकाश sensation की गिरिया में कौन-कौन से कच्चे पदार्तों को use होता है देखो प्रकाश sensation की किरिया में क्या होता है glucose बनता है glucose का निर्मान किस-किस के होता है carbon dioxide को use करके और water को use करके यानि carbon dioxide और जल क्या है raw material है कच्चा माल है जो की use हो रहे है प्रकाश sensation की गिरिया में क्या बनाने के लिए glucose बनाने के लिए तो हमारा जो fourth question है fourth question का अंसर है हमारा जल यानि की water H2O even carbon dioxide ये दोनों क्या है raw material है जो की use होते है photosynthesis की process में और इन दोनों का use करके क्या बनता है photosynthesis की process में glucose बनता है और साथ में oxygen gas भी बनती है जिससे हम सांस भी पाते हैं next question है हमारा name the type of nutrition हमें portion के प्रकार बताने है situation दिये हैं हमें तो उन्हें पढ़ना है और उसके बाद हमें portion के प्रकार बताने है पहला है पंगी यानि के जो कवक होते हैं वो क्या करते हैं अपनी body के बहारी जो food material होता है उसको break down कर देते हैं जो कवक होते हैं अपने शरीर के बहार जो बोज़पदार्थे हैं उनको अपगटन कर देते हैं और अपगटन करने के बाद क्या करते हैं जो वो सरल पदार्थों में चेंज होगा है जो जटल पदार्थे जटल हो जब अदार्थे वो किसमें चेंज होगा है अपगटन के बाद और फिर अब उनको क्या कर लेते हैं तो कवको में के इस प्रकार का कौसन पार यहां . अएसा नहीं है कि नुसको अपनी बॉडी के उन्तले डाइजेशन कर लेते हैं और फिर डाइजेस्ट हुवए फूर्ड को और दो सु sleeping रहता है इस तरह का nutrition है। वह क्या लगता है सपर्ट्रोफिक passion use यानिकि म्रत्योग जीवी पोशन तो हम टाइपस ऑफ नूट्रिशन जी बात कर रहते हैं कि इस तरह का पोशन है तो जो हमारे कवप होते हैं वो अपनी शरीर के भारी सड़े कली पदार्फ होते हैं उनसे पोशन लेते हैं और उसे अपनी बॉडि के अंदर एबसॉर्ब कर तो इस तरह का पोशन के लाता है म्रत्योग जीवी पोशन या सेप्रोट्रॉफिक नूट्रिशन इसके बाद नेक्स है कस्टूटा कस्टूटा यानि कि अमरबेल जूं तो यह क्या करती हैं कि कि किसी भी ऐनिमल से या प्लांट से अपना नूट्रिशन लेती हैं और नूट्रिशन ले रही हैं तो उसको वो किल नहीं करते हैं क्या करते हैं केवल उससे पोशन लेते हैं तो ऐसे जो इस टाइप का जो पोशन है इस टाइप का जो नूट्रिशन है उससे हम कहते हैं पैरसिटिक मोड आप नूट्रिशन जिसमें कि जो एनिमल है या प्लांट ह है किसी दूसरे अनिमल या प्लांट से डारेक्ट निूट्रीशन ले रहा है फूर खा के अपनी बॉडिमा डाजस ने कर रहा है तो इस टाइप के निूट्रीशन पैरसेट बना रहा है जो होस्ट अपने लिए हैं लेकिन जो पैरसाइट है वो भी उसमें से अपना निूट् एक फूड. आमीबा अपना फूड कैसे लेता है। तो देखो जो आमीबा होता है, और की कुश्चन रफ कर देते हैं। तो जो आमीबा होता है, यह हमारा आमीबा है। तो आमीबा के पास यह जो फिंगर लाइक स्क्रप्चर दिखाई दे रहे हैं। पूर्ट पाद या स्यूड़ पोडिया अब कोई पूर्ट पार्टिकल माना अमीबा के पास आया तो वो क्या करेगा कि उसके जो सूड़ो पोडिया है इन से इसको अपनी बॉडी के अंदर ले लेगा इसको घेर लेगा और गेरने के बाद उस food particle को अपनी body के अंदर लेगा आप यह जो structure है जिसके अंदर यह food particle है इसे हम कहते है food vacuum या खाद धानी इसे कहते हैं खाद धानी इसके द्वारा क्या होगा यह जो food particle है यह जो भूजन था इसमें खाद धानी के अंदर amoeba enzymes की मदद से इसका क्या कर लेगा डाइजेशन कर लेगा जब यह डाइजेस्ट हो जाएगा तो विश्रण के द्वारा यह जो डाइजेस्ट जो nutrition है वो सब पहां चले जाएंगे इसके साइटोब्लास में चले जाएंगे कोशी का द्रभव में और कोशी का द्रभव में से जितने भी ओर्गन यहां-जान हीड है वहां-वहां यह यूस आ जाएगा उसके पास बहुत है उसके पहुंँच जाता है और बोडी नज फूर्चा के पूर्ट और दियता है अपनी बोडी चैनल से पूर्ट को फीड़ाता locks तो इस प्रोस्टिस को क्या कहेंगे हैं, इंजेशन यानि कि अंतर्थ है, अब नेक्स कोश्च रहे हमारा, हाँ, डैजेस्टिफ सीक्रीशन विदाउट एंजाइम, यानि कि हमारा जो पाचंत अंतर है, उसमें एक श्राब ऐसा होता है, जिसके अंदर कोई भी एंजाइम नह नहीं पाय जाता, लेकिन वो भोजन के पाचं में मदद करता है, ये काम कौन करता है, ये काम करता है, पित यानि की बाइल, जिसका श्राबन कौन करता है, लिवर, यक्रत, यक्रत, श्राबन किसका करता है, पित का, बाइल का, तो बाइल के अंदर कोई भी डैजेस्टिल ए पाचक एंजाइन नहीं पाए जाता है, बाइल क्या करता है, बाइल फैट के वसा के बड़े बड़े जो मॉलिक्यूल होते हैं, उन्हें छोटे मॉलिकूल में तोड़ देता है, यह बड़ी ड्रॉपलेट है, बड़े बड़े यह वसा के मॉलिकूल है, उन्हें किसमें तोड जो देगा छोटे छोटे बहुत रहेगी वह वसा की वसा अब इस वसा का जो पाचन है वह इजी हो जाता है असाम हो जाता है तो इस प्रोसेस को कहते हैं इमल्सी करण या इमल्सी पिकेशन है तो बाइल बिना पाचक एंजाइम के वसा के बड़े मॉलिक्यूज यानि की अणों को छोटे अणों के अंदर तोर देता है और इस किरिया को कहते हैं इमल्सी करण तो इस प्रकार ये पाचन में बज़त करता है नेक्स प्रश्चन है हमारा मेजर इमंज अकरिं व्यूरें फोटोसिंथासिस की करिया में कौन-कौन सी घटनाइं होती है तो सबसे पहले क्या होता है जो सूर्य का परकाश है वो green parts पर बढ़ता है plants के और जो chlorophyll है वो क्या हो जाता है excited हो जाता है तो photosynthesis की process का पहला step क्या पहला step है absorption of light energy किसके द्वारा क्लोरोफिल के द्वारा है जो क्लोरोफिल होता है पर्ण हरिम होता है वो लाइट अनर्जी को एक्सॉर्प करता है और कैसा हो जाता है एक्साइट हो जाता है यानिकि तेजित हो जाता है और इस किरिया में एनर्जी निकलती है इस किरिया में एनर्जी निकलत पहला स्टेप लाइट एनर्जी का जो प्रकाश हूँ जा है उसका बंढ हरीम के द्वारा अवसोचना है सेकिन्ड स्टेप अब इस लाइट एनर्जी है वो क्या गड़ती है वाटर के मौलीकूल को तोड़ देती है ऑक्सीजन में और हाइड्रोजन सेकिन्ड स्टेप में इस लिए आखो कहते हैं प्रकाश विविटन प्रकाश अब कटन या पॉटोलिस इसे कहते हैं हाँ पॉटोलिस तो पॉटोलिस इसके अंदर क्या होता है जो बॉटर है वो तूर जाता है किसका यूज़ करके लाइट एनर्जी का संडेज यूज़ इसका यूज़ करके तूर जाता है किसके अंदर इसमें क्या बना है फाइट्रोजन बना और ऑक्सीजन बना इसको आएट्रोजन बना तो इसमें क्या बना प्रोटोन जो हाइट्रोजन है हाइट्रोजन आयन बने तो इन ही क्या कहेंगी है प्रोटोन बने तो वाटर का मॉलेक्यून तूट गया किसमें हाइट्रोजन आयन में और ऑक्सीजन तो ऑक्सीजन जो प्रकाशन संस्टेशन की गिरिया में ऑक्सीजन उसका अप्चेन हो जाता है किसमें कार्बोहेटे जो कार्बन डाइट सेडेस की ओ तू वो क्या बना देती है व्यूकोस बना देती है तो तीन स्टैप हुए पहला कि प्रकाश उर्जा का अप्सोर्शन करके जो पर्ण हरिम है वो तेजित हो जाता है और एनरजी डिलीज करत है यानिकि उर्जा बनाता है उर्जा का निर्माण करता है दूसरा जो जल है जल का प्रकाश अप्गटन होता है जिससे ब्लोडोन बनते हैं और अक्सीजन गैस दी करती है और साथ में क्या होता है जो प्रकाश उर्जा है वो चेंज हो जाती है किसमें रसाय नहीं पूल ज अब हमारा last question है कि प्रकास sensation की गिरिया में जो energy बनती है जो energy change होता है energy का conversion होता है तो कौन सी energy का conversion कौन सी energy होता है तो प्रकास sensation की गिरिया में कहां से start हो रही है वो light energy से जुरू हो रही है और लाइट एनर्जी किसके अंदर चेंज हो रही है जो प्रकास सेशन की गिरिया में लाइट एनर्जी चेंज जाती है जो इस तरीके से आज हमने इस वर्क्षीट से जो नुट्रीशन है उसको पूरा कवर कर लिया है वो वोस्ट अब दा कुस्चन जो वन मार्क्स की आटू जो बच्चे अटक जाते हैं जो मैंने कोशिश करी कि मैं कुछ कोश्चन अंदर से निकालूं और आपको समझाओं तो आपको कोश्चन क्लियर हो गाया होंगे तो वीडियो को लाइट जरूं कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्स्राइब किए थैंक्यू एंड एड़